Hello everyone, welcome back to the world's easiest English speaking course. अब आप फ्लुएंट English बोलने से बस एक कदम दूर है। आज यह आपकी लर्निंग की लास्ट वीडियो भी है और आज की यह वीडियो उन सभी सवालों के जवाब लेकर आई है जो आप अभी तक सोच रहे थे कि क्यों नहीं सिखाया। लाइक कि कंटिन्यूअस टेंसेस क्यों नहीं कराए, परफेक्ट टेंसेस कहाँ गए, has been, have been, had been का क्या हुआ। तो जवाब बिल्कुल सिंपल है। फर्स्ट तो यह इसलिए नहीं सिखाया बिकॉज मुझे यह सब आपको बहुत ही easy वे से सिखाना था, जैसे मैं आज सिखाऊंगा। सेकेंडली, इसमें बहुत कुछ तो ऐसा भी है जिसकी आपको कभी ज़रूरत ही नहीं पड़नी, कुछ की तो बिल्कुल भी नहीं। फिर भी क्योंकि मैं बहुत ही आसान तरीके से सिखा रहा हूँ, वैसे भी सीखने की ये बस लास्ट वीडियो है तो इसे भी सीख ही लेते हैं। हालांकि हमें बोलने में इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिर भी आना तो चाहिए ही, सो दैट कि कोई और बोले या लिखा हुआ कहीं देखो तो एटलीस्ट समझ तो सको। फिफ्थ नवंबर को नेक्स्ट वीडियो में, जो कि इस कोर्स की सबसे इंपॉर्टेंट एंड सबसे मैजिकल वीडियो होने वाली है, जब मैं इस सारी नॉलेज को फ्लुएंट English बोलने के सिर्फ टू easy रूल्स में कन्वर्ट कर दूंगा तो आप समझ जाएंगे कि क्यों यह कोर्स दुनिया का सबसे आसान फ्लुएंसी कोर्स है। तो चलिए let's start. Continuous tense. Continuous tense चाहे प्रेजेंट में हो, पास्ट में हो या फ्यूचर में, सबका एक ही मतलब होता है, वर्क इन प्रोग्रेस। मींस कि कोई काम कंटिन्यू चल रहा है, या पास्ट में कोई काम कंटिन्यू चल रहा था, या फ्यूचर में कोई काम कंटिन्यू चल रहा होगा। मींस कि कंटिन्यूअस में वर्क इज नेवर कंप्लीटेड। सारे कंटिन्यूअस टेंसेस का बस एक ही रूल है, वर्ब प्लस आईएनजी। अब इसे आप अपने मेन नोट्स के फर्स्ट पेज पर बचे हुए स्पेस में ठीक ऐसे ही नोट कर लें जैसे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से सारे कंटिन्यूअस टेंसेस एक ही आसान से रूल में कवर हो गए, that is verb plus ING. आइए अब कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। प्रेजेंट इज एम आर से सारे सेंटेंसेस बनाएंगे, same rule verb plus ING. आइए देखते हैं। ही इज वर्किंग हार्ड, इसमें हमने वर्क के साथ आईएनजी ऐड कर दिया है। सेंटेंस हो गया ही इज वर्किंग हार्ड। अब जब हम इसको मना करेंगे तो नोट लगा के मना कर देंगे, he is not working hard. Question पूछेंगे तो is he working hard, is उठ करके स्टार्टिंग में आ गया, isn't he working hard, is not he working hard. Similarly am, I am reading a book, इसके नीचे के तीनों सेंटेंसेस आप खुद बनाएंगे। Are, we are going Delhi, इसके नीचे के भी सेंटेंसेस आप खुद practice करेंगे।
Now past. Past में हम वॉज वर का यूज करेंगे एंड वर्ब प्लस आईएनजी लगा देंगे, सेम रूल रहेगा। देखते हैं sentences. She was singing a song, मना करेंगे तो she was not singing a song. Question पूछेंगे तो was she singing a song, और जब क्वेश्चन में मना करेंगे तो was not she singing a song. Wasn't या वॉज नॉट एक ही मतलब है। आई वॉज कैचिंग बटरफ्लाइज, इसके नीचे के आप खुद बनाएंगे। Similarly you were running a race, इसके नीचे के भी आप खुद practice करेंगे। अब फ्यूचर, फ्यूचर में हम विल बी के साथ वर्ब प्लस आईएनजी लगा देंगे, सिंपल। देखते हैं, John will be eating food. Next, John will not be eating food, not लगा करके मना कर दिया। Will John be eating food, question पूछेंगे तो विल स्टार्टिंग में आ गया। Will not John be eating food, क्या जॉन खाना नहीं खा रहा होगा। I will be jumping high, इसके नीचे के सेंटेंसेस खुद बनाएंगे। They will be playing tennis, इसके नीचे के भी सेंटेंसेस आप खुद practice करेंगे। आप सोच रहे होंगे कि सारे टेंसेस तो करा ही दिए, बोला था कि नहीं कराओगे, तो जरा गौर से सुनो मेरी बात। सारे टेंसेस नहीं कराए हैं और जो भी कराए हैं बहुत easy वे से कराए हैं, और कराए भी इसलिए हैं कि फिफ्थ नवंबर वाली नेक्स्ट वीडियो में इन सबको हटा सकूं और बता सकूं कि क्यों फ्लुएंट English बोलते वक्त आपको इनकी कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और बस कैसे सिर्फ टू रूल्स में हम सारे English को सम अप कर देंगे। Now perfect tense. Perfect tense चाहे वो प्रेजेंट हो, पास्ट हो या फ्यूचर, सबका एक ही मतलब है, work is done means work is completed, मतलब कि काम पूरा हो चुका है। प्रेजेंट परफेक्ट हो, पास्ट परफेक्ट हो या फ्यूचर परफेक्ट, सारे परफेक्ट टेंसेस का सिर्फ एक ही रूल है, has, have, had plus third form. तो इस तरह से सारे परफेक्ट टेंसेस एक ही आसान से रूल में कवर हो गए, and that is has, have, had plus third form. आइए अब कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। I have seen that movie, have plus third form. He has seen that movie, has plus third form. We had seen that movie, had plus third form of see.
I have seen that movie. जब मना करेंगे तो I have not seen that movie. Question पूछेंगे तो have I seen that movie, have उठ करके स्टार्टिंग में आ जाएगा। और जब क्वेश्चन में मना करेंगे have not I seen that movie, have not उठ करके स्टार्टिंग में आ जाएगा। Next, he has seen that movie के नीचे के सेंटेंसेस खुद बनाएंगे। We had seen that movie के नीचे के सेंटेंसेस भी आप खुद ही बनाएंगे। और अब आज की वीडियो का लास्ट टॉपिक कि has been, have been, had been, since and for का यूज़ कैसे करना है। इसे आप अपने पेज नंबर टू के नोट्स पे ठीक ऐसे ही नोट कर लें जैसा कि यहाँ स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। चलिए समझते हैं इसे। अगर कोई काम पहले से होता आ रहा है और अभी भी जारी है, मतलब अभी भी चल रहा है, तो हम हैज़ बीन, have been और हैड बीन का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल्स में देखते हैं। He has been teaching science for five years. वह पिछले पाँच सालों से साइंस पढ़ाता आ रहा है, मतलब पहले से पढ़ाता आ रहा है और अब भी पढ़ा रहा है, कंटिन्यूएशन में है आज भी। I have been studying since seven A M. मैं सुबह सात बजे से लगातार पढ़ता आ रहा हूँ, मतलब सुबह सात बजे से पढ़ता आ रहा हूँ और अब भी पढ़ रहा हूँ, बंद नहीं हुआ है पढ़ना। He had been playing football since October. वह अक्टूबर से लगातार फुटबॉल खेलता आ रहा था, मतलब I have been singing for three weeks. मैं पिछले तीन हफ्तों से लगातार गाना गाता आ रहा हूँ। तो has been, have been and had been का मतलब है कि कोई भी काम पीछे से होता आ रहा है और अभी भी कंटिन्यू है, अभी भी जारी है, मतलब काम अभी भी चल रहा है, खत्म नहीं हुआ है। Now use of since and for, मतलब कहाँ सिंस आएगा और कहाँ फॉर आएगा। Let's see this. Use since when you know the starting point. जब आपको बिल्कुल प्रिसाइज स्टार्टिंग पॉइंट पता है, शुरुआत कहाँ से हो रही है। Use for when you don't know the exact starting point, जब आपको स्टार्टिंग पॉइंट का कोई आइडिया नहीं है कि कहाँ से शुरुआत हो रही है। आइए देखते हैं।
He has been teaching science for five years. Four लगाया है हमने, फाइव ईयर्स से पढ़ा रहा है, नहीं पता कि 87 से पढ़ा रहा है, 92 से पढ़ा रहा है, 95 से पढ़ा रहा है। फाइव ईयर्स, एक प्रिसाइज स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ नहीं पता हमें, तो फोर लगा दिया। I have been teaching science since 2017। 2017 एक प्रिसाइज स्टार्टिंग पॉइंट है, हमें स्टार्टिंग पॉइंट पता है यहाँ 2017 से पढ़ा रहा है, तो इसलिए हमने यहाँ पर सिंस लगा दिया क्योंकि स्टार्टिंग पॉइंट पता है। Next, he has been studying for three hours. पिछले तीन घंटे से पढ़ता आ रहा है। अब कौन से तीन घंटे हमें नहीं पता, मतलब स्टार्टिंग पॉइंट नहीं पता है हमें यहाँ पर कि कब से पढ़ना शुरू किया था, एक बजे, दो बजे, तीन बजे, इसलिए हमने फोर लगा दिया। Now I have been studying since seven A M. Since लगाया है क्योंकि एग्जैक्ट स्टार्टिंग पॉइंट पता है कि सात बजे से पढ़ना शुरू किया था, तो सात बजे से पढ़ता आ रहा है, तो सिंस लगाया है। We had been playing football for three months. Four लगाया है क्योंकि स्टार्टिंग पॉइंट नहीं पता है, पिछले तीन महीनों से फुटबॉल खेलते आ रहे हैं लेकिन कब से ये नहीं पता। He had been playing football since October. अब स्टार्टिंग पॉइंट पता है कि अक्टूबर से खेलते आ रहे हैं, एग्जैक्ट स्टार्टिंग पॉइंट पता है, तो सिंस लगा दिया है। Similarly I have been singing for three weeks, for three weeks, तीन हफ्तों से। Rohit has been singing since fifth September. Fifth September हमको इसमें एक स्टार्टिंग पॉइंट पता है, इसलिए हमने सीधा बोल दिया सिंस फिफ्थ सितंबर। सो आज ये आपकी लर्निंग की लास्ट वीडियो थी। अब बताई गई डेट पर इस कोर्स की सबसे मैजिकल, सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर मिलेंगे, जो आपकी लाइफ को हमेशा हमेशा के लिए बदल कर रख देगी। अब आपको ऑलमोस्ट सब कुछ आ चुका है, अब तो बस आप नेक्स्ट वीडियो के मैजिक का वेट करो, जिसमें मैं इन सबको हटाकर बस टू रूल्स में कन्वर्ट करने वाला हूं, और बस फिर स्टार्ट होगी आपकी फ्लुएंट English बोलने की जर्नी। बट तब तक इन वीडियोस को रिवाइज कर करके पक्का कर लो, कोई डाउट्स ना बचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस कोर्स के सबसे बड़े मैजिक के साथ। तब तक के लिए स्टे फिट, स्टे कॉन्फिडेंट।